जय माता दी। आप सभी भी कन्या पूजन नवरात्रि में जरूर से करते होंगे, परंतु जीवन पर्यंत अगर सुख प्राप्त करना चाहते हैं तो कन्या पूजन करते समय इन नियमों को जरूर से ध्यान रखिएगा, तभी आपका व्रत पूजा पाठ परिपूर्ण होगा। राहुकाल का जो समय कहा गया है उस समय कोई शुभ कार्य करने से बचे। तो आप सभी जरूर से वीडियो के अंत तक बने रहिए। जैसे कि कन्या पूजन नवरात्रि का सबसे विशेष कार्य माना जाता है। भले ही कोई भी व्यक्ति विशेष उपाय, नियम, मंत्र जाप या हवन पूजा या नवरात्रि के उपवास नहीं कर पाता है तो वह मात्र अष्टमी और नवमी के दिन कन्या पूजन कर लेता है तो वह अपने भाग्य की रेखाओं को प्रबल करता है और माता रानी को प्रसन्न कर देता है। वहीं दूसरी ओर जो है कन्या पूजन के कुछ विशेष कार्य नियम कहे गए हैं। 2024 में अष्टमी जो है 16 अप्रैल के दिन रहेगी, ठीक है जी, 16 अप्रैल को अष्टमी रहेगी और महानवमी जिसे रामनवमी कहा जाता है वह सत्रह अप्रैल के दिन रहेगी। दोनों दिनों में से किसी भी एक दिन। कई परिवारों में कुलदेवी का पूजन इत्यादि करने के बाद अष्टमी को भी कन्या पूजन किया जाता है। कई परिवारों में जो है नवमी के दिन भी 17 अप्रैल के दिन जो है पूजन किया जाता है कन्याओं का। यह एक विधान होता है माँ को प्रसन्न करने का। सबसे पहले हमें भोजन में किन चीज़ों का प्रयोग करना चाहिए। कई भक्तजन ज्ञान रहित होते हैं, जिनको इन चीज़ों का ज्ञान नहीं होता है, वह जो है जैसे प्याज लहसुन का तड़का लगाकर जो है माता रानी सात्विक भी हैं और मा-, माता रानी तामसिक भी हैं, तो ऐसे में गृहस्थ जनों को कभी भी कन्याओं को प्याज लहसुन इत्यादि का जो भोग होता है वह नहीं खिलाना चाहिए। आवश्यक रूप से कन्या पूजन का सही समय जो है जरूर से जान लीजिए। आप सभी यह नोट करते हुए चलिएगा कि 16 अप्रैल को आप जो है पूरे दिन भर में कन्या पूजन कर सकते हैं, परंतु राहु काल का जो समय हो रहा है तीन बजकर चौंतीस मिनट से पाँच बजकर ग्यारह मिनट के आसपास, उस समय अष्टमी तिथि के दिन कन्या पूजन को करने से बचें, ठीक है जी। और 17 अप्रैल के दिन जब नवमी पड़ रही है उस दिन राहु काल का समय बारह बजकर इक्कीस मिनट से एक बजकर अट्ठावन मिनट के आसपास हो रहा है, तो इस राहु काल में आप सभी कन्या पूजन करने से बचें। इसके अलावा आप पूरे दिन और रात्रि में कभी भी कन्याओं का पूजन कर सकते हैं। हालांकि कन्या पूजन रात्रि में भी किया जा सकता है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। कन्याओं के पूजन में एक मापदंड होता है, शास्त्रों में कहा गया है वही देवी कन्या के स्वरूप में पूजित है। पुराण, देवी पुराण में लिखा यह पूरी बात लिखित कही गई है, जो 9 वर्ष से कम की कन्या हो, 9 वर्ष नौ उम्र जिनका उम्र हो रहा हो, उन्हीं कन्याओं को आपको कन्या पूजन में बैठाना चाहिए। साथ ही एक लांगुर भी, अर्थात हाँ, माता के साथ भैरव देवता चलते हैं, लांगुर चलते हैं, उन्हें भी आपको चुनाव में लेना चाहिए। इस बात का भी आप सभी ध्यान रखें कि आप सभी इस दिन आवश्यक रूप से अष्टमी नवमी के दिन हलवा, जो कि माँ को बहुत अधिक प्रिय होता है, नारियल आवश्यक रूप से माता को चढ़ाने के बाद आप सभी उन कन्याओं को और लांगुर को आवश्यक रूप से सबसे पहले जो भी आप भोग प्रसाद बना रहे हैं वह माता को भोग स्वरूप समर्पित करें, ठीक है जी। भोग स्वरूप समर्पित कर दिया।
तत्पश्चात आप सभी भोग स्वरूप समर्पित करने के बाद माता उसे ग्रहण कर चुकी है। 10-15 मिनट के भीतर उस प्रसाद को उठा लीजिए। अब उस प्रसाद को घर के खाने में पूर्ण रूप से मिला लीजिए जो भोजन आपने बना रखा है, ताकि सभी बच्चों को यह प्रसाद के स्वरूप में मिश्रित हो जाए और अमृत के बूंद के समान माने माने इसे स्पर्श किया है, ग्रहण किया है तो अपने आप में अमृत हो जाए। तो ऐसे में आपको यह कार्य करना है कि माँ को भोग लगाना है सबसे पहले और उसे जो है खाने में मिलाकर फिर कन्याओं को खिलाना है। सबसे पहले नवरात्रि में नियम होता है कभी भी भेदभाव किसी भी चीज़ में ना करें। कई भक्तजन क्या करते हैं कि 9 से ज़्यादा कन्याएं आ जाती हैं तो उन्हें भगा देते हैं। ऐसा नहीं करे जी, यह पाप के समान माना गया है। कन्याएं जितने अपने घर में आ रही हैं उतना उत्तम है। आप उन्हें अलग से भोजन कराइए, अत्यधिक शुभ है, परंतु 9 कन्याओं का पूजन कीजिएगा तभी आप कन्या पूजन के सही भागीदार होंगे। उसके अलावा अन्य कन्याएं आती है या बच्चे आते हैं तो वह भगवान का स्वरूप है, उन्हें अलग विराजमान कर कर आप भोजन जरूर से कराइएगा। कई महिला पुरुष कंजूसाई के चक्कर में बहुत कंजूस होते हैं, जिस कारण से उन कन्याओं को भगा देते हैं। ऐसा नहीं करना चाहिए। आप इस दिन कोई भी वर्ण का भेद ना करें। कई भक्तजन जो है गरीब कन्याओं को या जो है कहीं ना कहीं ऐसा सोचते हैं कि यह कैसे है, क्या है, ऐसा नहीं। जो है जैसा है, किस स्वरूप में माँ आपकी परीक्षा ले रही है यह माता रानी जाने। आपको कन्याओं को जैसी भी है, जिस स्वरूप में है, गरीब हो अमीर हो, सभी को आमंत्रित करना है। सबसे पहले जो कन्याएं हैं उन्हें भोग में क्या खिलाना चाहिए, आवश्यक रूप से शास्त्रों में कहा गया है उन कन्याओं को बताशा जरूर से देना चाहिए मनोकामनाओं की पूर्ति के लिए। माँ को नारियल का भोग अत्यधिक प्रिय है। सूखा नारियल जो होता है वह भोग लगाने के बाद उन कन्याओं को जरूर से बांटना चाहिए। हलवा, चना और जो है पूड़ी और जो है आलू इत्यादि की सब्जी जो आपके यहाँ बनता है, दही रायता इत्यादि जो भी बनता है, परंतु अष्टमी नवमी के दिन माँ को हलवा, पूड़ी और चने का जो है, जो काले चने कहे गए हैं, उनका भोग आपको लगाना चाहिए। उसके बाद जो है आवश्यक रूप से यह भोग तो होना ही चाहिए, हलवा, चना और जो है जो पूड़ी होती है। साथ ही उस भोग में आपको आवश्यक रूप से नारियल रखना है और बताशा रखना है। यह कार्य सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। अब कब नारियल आपको यह पूजा करनी चाहिए, जैसे हवन हो गया, संपूर्ण पूजा हो गई, उसके बाद है जो है अंत में कन्या पूजन किया जाता है, भोग जो है ग्रहण करवाया जाता है। तो इस बात का ध्यान रखिए, यह नहीं कि दिन में ही आप जो है शाम को हवन कर रहे हैं, सब कार्य कर रहे हैं और उसके बाद जो है पहले ही कन्या पूजन कर रहे हैं, ऐसा सही नहीं है। पहले सारे कार्य हों उसके बाद कन्या पूजन आपको करना चाहिए। तो इस नियम का आप ध्यान रखें। साथ के साथ आप सभी को सबसे पहले कन्याओं को आसन में विराजमान करना चाहिए। आसन में विराजमान कर कर जमीन पर सीधे ना विराजमान करें, इस बात का ध्यान रखिए। जो है जैसा है, जिस भी स्वरूप में है, परंतु कुछ बिछाइएगा, उसके ऊपर ही कन्याओं को बैठाइएगा।
सुंदर भाव से सबसे पहले कन्याओं को पैर धुलवाएं, ठीक है, पैर धुलवाएं एक थाली में। अब जो पैर में जो आपने धुलवा रखा है कन्याओं को, सबसे पहले जो जल है पैर धुलवाया हुआ उसे अपने मस्तक पर और नेत्रों से जरूर से धारण करें। तत्पश्चात आप सभी को जो माता स्वरूप में कन्याएं हैं उनके पैरों में महावर या मेहंदी जरूर से लगानी चाहिए। साथ के साथ उन बच्चों को जो आप कन्या स्वरूप में माता रानी को पूज रहे हैं उन्हें तिलक लगाएं, तिलक लगाएं, उसमें अक्षत जरूर से लगाएं। उनके हाथ में जो है आवश्यक रूप से रक्षा सूत्र बांधे, कलावा जिसे कहा जाता है। तत्पश्चात उन्हें प्रणाम करें, दक्षिणा दें। दक्षिणा के बिना कोई भी कार्य शुभ नहीं है, विशेष नहीं है। ग्यारह इक्कीस जितने भी आपके पास हैं उनको रुपये दें। आवश्यक रूप से उनको उनके काम आने वाली चीज़ें, जैसे इस दिन उन कन्याओं को जो है आवश्यक रूप से आप पढ़ने की पुस्तक दे सकते हैं, लाल चुन्नी दे सकते हैं, कपड़े ला सकते हैं उनके लिए अपने पैसे क्षमता सामर्थ्य अनुसार आप उन्हें चूड़ी, बिंदी, महावर या अपनी क्षमता सामर्थ्य अनुसार कोई भी वस्त्र रूप में जरूर से श्रृंगार की सामग्री जरूर से दे, तभी आपका कन्या पूजन परिपूर्ण माना जाएगा। ठीक है जी, यह बात हो गई। अब उन कन्याओं को पूर्ण रूप से भोजन कराएं, संभव तो अपने हाथ से खिलाएं, एक निवाला जरूर से खिलाना चाहिए। उसके बाद वह स्वयं से ग्रहण करें तो अत्यधिक शुभ है। कभी भी कन्या आपके पैर न छुए तिलक लगाते हुए, इस बात का भी आप सभी ध्यान रखें, बल्कि आपको उनके पैर छूना है, इस बात का ध्यान रखें, क्योंकि वह देवी स्वरूप में है। अब आप सभी को दक्षिणा देकर, एक फल देकर, आवश्यक रूप से जो भी मौसमी फल है उन्हें देकर जो है, और बताशा और आवश्यक रूप से ये जो नारियल कहा गया है वह मनोकामना पूर्ति में सहायक होता है, उन्हें देकर आपको विदा करना चाहिए, ऐसी मान्यता है। इससे सब कार्य स्वतः ही सिद्ध हो जाते हैं और कन्या पूजन की यही सही विधान होती है। कन्या न मिल पाने की स्थिति में हमें क्या करना चाहिए? आप सभी को नौ कन्याओं के लिए अलग-अलग जो है पैकेट या प्लेट बना लेनी चाहिए। कहीं गरीब स्थान पर जो कोई कन्याएं हैं उन्हें खिला देना चाहिए। कई बार होता है कन्याएं नहीं मिल पाती हैं, या आप तैंतीस कोटि देवी देवताओं का स्थान गौ माता में होता है, किसी गौशाला में नौ पैकेट भोजन बनाकर कम कम अवस्था में रखिएगा, ज़्यादा रखने की आवश्यकता नहीं। आप सभी जो है उन नौ कन्याओं के स्वरूप में जो है गौ माता को खिलाकर नौ जो दक्षिणा होंगी उसे आवश्यक रूप से गौशाला में दान दिया भी जा सकता है, या किसी गरीब जरूरतमंद व्यक्ति को भी आप नौ पैकेट भोजन के दे सकते हैं। यह भी कार्य अनाथ आश्रम इत्यादि में भी या किसी स्कूल इत्यादि में भी जाकर वहाँ पर कन्या का पूजन इत्यादि किया जा सकता है। इस तरह से यह विधान होता है कन्या पूजन का। पूरे दिन भर में आप माँ से भूल चूक के लिए क्षमा प्रार्थी हो और कन्या पूजन इस तरह से करें। किसी भी अवस्था में प्याज, लहसुन इत्यादि का प्रयोग माँ के भोग में और कन्याओं को न खिलाएं, यह पाप के स्वरूप में माना जाता है। साफ सुथरी रसोई, साफ सुथरे बर्तन आपके होने चाहिए, इस बात का भी आप सभी ध्यान रखें, तभी आपके कन्या पूजन का विधान परिपूर्ण होगा। शुद्ध सात्विक रसोई को साफ कर कर स्नान इत्यादि से निवृत्त होकर माँ के लिए भोग बनाएं और वही भोग आप कन्याओं को जिमाएं। साफ सफाई का ध्यान रखकर ही कोई कार्य करे, इस बात का ध्यान रखें। यही जानकारी थी जो मैंने देने का प्रयत्न किया। कोई विशेष जानकारी आप चाहते हैं तो कमेंट्स में पूछिएगा। आपका अपना चैनल है। जय माता दी।